The hundred main competition 2022 match number 24। अगर हम इस 24वें मैच की बात करें ना तो London Spirit versus Welsh Fire के बीच में खेला जाएगा। अगर हम यहाँ पे लंदन स्पिरिट की बात करें तो पांच मैच खेला जिसमें से चार जीता, बस एक हारा, मतलब जबरदस्त परफॉर्मेंस कर रहा है। चार बैक टू बैक मैच जीतता है, लेकिन आखिरी जो मैच होता है ना वो हार जाता है।
मगर क्यों?
वेल्स फायर की बात करें तो वेल्स फायर ने भी ना पांच मैच खेला और पांच में से एक भी ना जीता, सारे हार गए। मतलब क्या करने आओ यार, इससे अच्छा तो खेलने ना आते। जब सारे मैच हारने आए हो तो खेलने क्यों आए? तो वेल्स फायर करा नहीं भाई साहब, इस बार ना जो अपनी तैयारी है ना खतरनाक वाली है, इतनी जबरदस्त तैयारी है, अब कोई भी सामने आएगा हार के जाएगा। लंदन स्पिरिट कहता अच्छा मतलब मुझे जीत की पटरी पे लौटने ना देगा, पिछला मैच मैं हारा हूँ, चार जीतने के बाद पिछला मैच हारा हूँ, तो मैं ना तैयारी करके जबरदस्त आया हूँ जिससे फिर से जीत के पटरी पर लौटा जाए, तो मैं भी पूरी तैयारी के साथ आया हूँ। लेकिन आपको पता ना दोनों टीमें भैया कितनी भी तैयारी कर ले, जो बाईस गज की पट्टी होती जो मैदान होता है ना, वो कहता है आइए
आजा।
जो मैच होगा ना मैं बताऊंगा, मेरा बिहेवियर होगा वो बताएगा कि आज के मैच में कितना स्कोर बनेगा, क्या वो चेंज होगा या डिफेंड होगा। दोस्तों अगर हम इस मैच की बात करें तो Lords London के मैदान पे खेला जाएगा,
हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल।
तो यहाँ की कंडीशन को कौन सी टीम अच्छे से पड़ेगी और कंडीशन के हिसाब से बढ़िया परफॉर्मेंस करेगी, जो मैच होगा अपने नाम पे करेगी। अगर आप जानना चाहते हैं कौन सी टीम जीतेगी आज का मैच, तो ये वीडियो आपके लिए है, बस पूरी देख डालें। इसके अलावा ये जानेंगे कौन से ऐसे प्लेयर हैं जो आज के मैच में सबसे ज्यादा रन मारेंगे
क्या बात है सर, क्या बात है सर, क्या बात, ये बात है।
और कौन से ऐसे गेंदबाज हैं जो सबसे ज्यादा विकेट निकालेंगे। अगर हमें इनका पता चल जाएगा अच्छा ये रन मारेगा ये विकेट निकालेगा, तो फैंटेसी क्रिकेट की टीम बनाने में कितनी आसानी होगी, आसानी होगी ना।
बात तो सही है। <laughs>
तो फिकर नोट इसके बारे में भी जानेंगे। तो चलो फिर जल्दी से स्टार्ट करते हैं क्योंकि वीडियो इंपॉर्टेंट है। जब इंपॉर्टेंट वीडियो होती है तो जल्दी से स्टार्ट कर देना चाहिए, लेकिन जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो और जल्दी से वीडियो को लाइक भी कर दो, क्योंकि आप लाइक करते हैं ना तो यहाँ दिल पे बात लगती है, इसलिए आपका भाई आपके फायदे के लिए Telegram पे जान लगा देता है जान। जिन लोगों ने मेरा Telegram ज्वाइन किया बहुत ही फायदेमंद। सोचूंगा अच्छा ऐसा क्या तेरे Telegram पे, तो मेरी मत मानो, डिस्क्रिप्शन में जाओ, लिंक मिलेगी, ज्वाइन करो, दो चार मैचों मेरे साथ काम करना, आपको इतना फायदा होगा, आप यही बोलोगे पहले ज्वाइन क्यों नहीं किया। कोई बात नहीं, अभी कौन सा देर हो गई, सभी मैचों में आपको फायदे में रहना है, सोच लो सभी में फायदे में रहना है। मेरा Telegram ज्वाइन कर डालें। बस एक चीज़ का ध्यान रख के फेक से सावधान, मेरे नाम पर ना बहुत ज़्यादा नकली Telegram चैनल बना ली गई, इसलिए इधर उधर और कहीं से Telegram ज्वाइन नहीं करना, जो लिंक मिलेगी डिस्क्रिप्शन में बस वहीं से ज्वाइन करें। तो चलो जानते हैं जो आज का मैच है ना इसकी कहानी क्या होगी, स्क्रिप्ट क्या होगी, लेकिन यहाँ से वीडियो आपको ध्यान से देखनी है, ध्यान से समझनी है, क्योंकि आंकड़ों के हिसाब से ना सारी चीजों को जानने वाले और समझने वाले हैं।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
Lords London के मैदान पे अभी तक द हंड्रेड के पांच मैच खेले गए और पांचों ही मैच में क्या हुआ, टारगेट डिफेंड। यहाँ के मैदान पे अभी तक द हंड्रेड के एक भी मैच में टारगेट चेंज नहीं हुआ, मतलब यहाँ के मैदान पे ज्यादा मैचों में क्या होते हैं, टारगेट डिफेंड होते हैं। एवरेज स्कोर यहाँ पे फर्स्ट इनिंग का 154, एक रन। टारगेट चेज की बात करें तो 150, 150 से नीचे स्कोर बनेगा तो 10 मैच में से 8 मैच में टारगेट चेज हो सकता है। टारगेट डिफेंड की बात करें 166, एक प्लस स्कोर बनेगा तो 10 मैच में से 8 मैच में टारगेट डिफेंड हो सकता है। एक सौ चौवन से एक सौ छियासठ के बीच में स्कोर होगा, आप समझ जाना जो मामला है ना वो बराबरी का चेंज भी हो सकता है और डिफेंड भी हो सकता है। भाई लोग जो चीजें मैं आपको बताता हूं ना कोई और नहीं बता पाएगा। इस मैदान का जो हाईएस्ट स्कोर है फर्स्ट इनिंग का 168, एक सौ अड़सठ रन जो कि साउथर्न ब्रेव के नाम पर है। लोएस्ट स्कोर है यहाँ पे फर्स्ट इनिंग का 123 4 विकेट जो कि ट्रेंट रॉकेट्स के नाम पर है। अगर हम यहाँ के मैदान पे हाईएस्ट टोटल चेज की बात करें तो क्या बात करें भाई साहब, अभी तो एक भी मैच चेज ही नहीं हुआ। लोवेस्ट टोटल डिफेंड की बात करें तो 123 जिसे ट्रेंट रॉकेट ने लंदन के सामने 2021 में किया था। और अगर हम यहाँ के मैदान पे स्कोरिंग पैटर्न की बात करें तो 120, 120 के नीचे फर्स्ट इनिंग में अभी तक एक भी बार स्कोर नहीं बना। 120 से 159 के बीच में फर्स्ट इनिंग में दो बार स्कोर बन चुका है। 150 से 169 के बीच में फर्स्ट इनिंग में तीन बार स्कोर बन चुका है। भाई लोग यहाँ पे जो मैच होते हैं ना, कभी हाई स्कोरिंग होते हैं, कभी मीडियम स्कोरिंग होते हैं। लो स्कोरिंग की बात करें तो एक आता मैच हुआ वो भी डिफेंड हो गया। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि यहाँ का जो पिच है ना वो ग्रोस है। यहाँ पे जैसे होते हैं ना कि हाथी के दांत दिखाने के लिए होते हैं, खाने के लिए कुछ और होते हैं। मतलब जो पिच है ग्रोस है, लेकिन शुरू में तेज गेंदबाजों को हेल्पफुल नहीं करता। जो बल्लेबाज आते हैं ना, बिल्कुल सही से जो बॉल होता है ना वो बैट पे आता है, बिल्कुल सही से जो बॉल का बाउंस होता है ना उसके बैट्समैन ट्रस्ट कर सकते हैं और अपने शॉट को ना इधर उधर जहां मन करे खेल सकते हैं। मतलब जो बॉल होता है बैट पे काफी ज्यादा अच्छे से आता है। हम कह सकते हैं शुरू में जो इसकी कंडीशन होती है ना फ्लैट होती है, बैटिंग के लिए बहुत ही ज्यादा बेहतर होता है। लेकिन जैसे जैसे यहाँ पे मैच आगे बढ़ता है ना वैसे वैसे यहाँ का जो पिच होता है ना थोड़ा सा स्लो होने लगता है। मतलब जो बॉल होता है ना बैट पे थोड़ा सा रुक के आता है। जब थोड़ा सा रुक के आता है तो जो गेंदबाज वेरिएशन करते हैं, जो नकल बॉल का इस्तेमाल करते हैं, स्लोवर का इस्तेमाल करते हैं, उनके सामने ना रन बनाना थोड़ा सा मुश्किल होता है। मतलब पहली इनिंग में जो बॉल होता है बैट पे अच्छे से आता है, सेकंड इनिंग में जो पिच होता है थोड़ा सा स्लो हो जाता है, तो बैटिंग करना थोड़ा सा मुश्किल होता है। इसीलिए यहाँ पे जो मैच होते हैं ना ज्यादातर मैचों में क्या होता है, टारगेट डिफेंड होता है। अगर हम आज की मैच की बात करें, ये जो मैच है ना आपको थोड़ा सा मीडियम स्कोरिंग देखने को मिल सकता है। मीडियम मतलब पावर प्ले की बात करें तो 35 से 40 के बीच में टारगेट देखने को मिल सकता है। अगर 100 बॉल स्कोर की बात करें तो 150 से 165 के बीच में टारगेट देखने को मिल सकता है। अगर हम यहाँ के मैदान पे दोनों टीमों की परफॉर्मेंस की बात करें तो लंदन स्पिरिट ने चार मैच खेला, बस जीता एक, तीन हार गए। मतलब लंदन अपने ही घर में चार में से बस एक जीता, वाह रे लंदन। मतलब इससे अच्छा तो कहते हैं कि यार अपने घर में मेरे को खेलना ही नहीं है, कहीं और खिलवा दो। लेकिन अच्छी बात यह है कि जो पिछला मैच खेला था वो जीता। पिछले साल तीन मैच खेले थे, तीनों हारे थे, लेकिन पिछले इस सीजन जो एक मैच खेला उससे जीता। तो मतलब इस साल अपने घर पे शुभ शुभ शुरुआत करिए किसने, लंदन ने। वेल्स फायर की बात करें तो पहली बार इस मैदान पे मैच खेलेगा, कहां पर, Lords London के मैदान पे। देखने वाली बात होगी, जैसे सभी टीमें आई लंदन को पीट के चली गई उनके घर में, क्या वेल्स फायर वैसे कर पाएगी? ये भी लंदन को पीट के चली जाएगी या बोलेगी कि भैया मेरे बस की नहीं है, लंदन आप ही जीत लो। चलो यही जानते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पर लंदन स्पिरिट की। अगर हम इनके खेमे में चेंजेस की बात करें तो ओएन मॉर्गन बोलेगा भाई चेंज क्या करना, मतलब अपना ग्लेन मैक्सवेल तो चला ही गया, बाकी की जो टीम है वो तो बढ़िया कर ही रही है, एक आधा मैच तो हार ही जाते हैं ना यार, पांच में से एक आधा मैच तो हार ही जाते हैं, तो कोई चेंज ना करते, बिल्कुल सेम प्लेइंग इलेवन के साथ उतरते हैं, क्योंकि जो इनकी ओपनिंग जोड़ी है एडम रोसिंगटन और बेल डरमट, ये दोनों ना काफी बढ़िया शुरुआत करें।
नहीं।
हालांकि पिछले मैच में उतनी अच्छी शुरुआत नहीं दिला पाए लेकिन जितनी जरूरत थी, लेकिन फिर भी ठीक ठाक बल्लेबाजी कर रहे हैं। बाकी अगर हम यहाँ पर बात करें बेन मैकडर्मट की, ग्लेन मैक्सवेल की जगह पे आए, पिछले मैच में आए, पिछले मैच में छा गए, बढ़िया पारी रही इनकी। डेनियल लॉरेंस की बात करें ये भी मतलब ठीक ठाक बल्लेबाजी करें। ओएन मॉर्गन तो बढ़िया फॉर्म में है ही, सभी मैचों में आ रहे हैं, रन ठोक रहे हैं। कायरन पोलार्ड की बात करें तो कायरन पोलार्ड लग रहा है कि भैया ये ना पुराना वाला पोलार्ड वापस आ गया, जब जब आता है चौके छक्के मारता। तो इनकी जो बल्लेबाजी है वो काफी ज्यादा बढ़िया चल रही है। गेंदबाजी की बात करें तो गेंदबाजी भी बढ़िया। लियाम डोसन की बात करें तो लियाम डोसन काफी ज्यादा किफायती होते हैं, हालांकि उतने विकेट तो नहीं मिलते किसके लियाम डोसन को, लेकिन किफायती बहुत रहते हैं। फिर मैसन क्रेन आते हैं तो सामने वाले बल्लेबाज कहते हैं लाओ इनको पीट पाट डालते हैं, ठोक डालते हैं, लेकिन उनको मारने के चक्कर में क्योंकि लियाम डोसन के सामने रन नहीं बना पाए होते हैं और मैसन क्रेन को अपना विकेट देकर चले जाते हैं। बाकी नाथन एलिस की बात करें तो भाई साहब व्हाइट बॉल का या लिमिटेड ओवर का हम कह सकते हैं गजब का गेंदबाज है, जो कि न्यू बॉल से बढ़िया गेंदबाजी करता है, डेथ बॉल का मास्टर तो है ही। वही बात करें जॉर्डन थॉम्पसन की तो ये भाई साहब इस साल काफी बढ़िया गेंदबाजी कर रहे हैं। क्रिस वुड की बात करें तो क्रिस वुड भी जबरदस्त गेंदबाजी कर रहे थे। जो लंदन की टीम है ना काफी ज्यादा बैलेंसिंग नजर आ रही है, क्योंकि इनके पास बढ़िया बल्लेबाज हैं, बढ़िया ऑलराउंडर हैं और बढ़िया गेंदबाज भी। वहीं अगर हम बात करें वेल्स फायर की तो अभी तक पांच मैच खेले, जीता एक भी ना है। तो इनके खेमे में चेंजेस की बात करें तो पिछले मैच में दो तीन चेंज किया था, फिर भी मैच हार गए। तो जो इनके कप्तान है ना जो स्कोप, कहते हैं भाई साहब कोई बात नहीं, सेम प्लेइंग इलेवन के साथ उतरते हैं, क्योंकि जो इतने सारे चेंज किए थे एक आध मैच हार गए तो कोई बात नहीं, अगर इस टीम के साथ एक मैच हारे हैं, पुरानी टीम को चार मौके दे सकते हैं तो इस टीम को एक दो मौके तो और मिलना चाहिए ना, तो ये भी कोई चेंज ना करेंगे। अगर हम इनकी ओपनिंग जोड़ी की बात करें तो बदलाव के साथ आए थे, जोए क्लार्क के साथ जैकब बेथाल आए थे।
क्या बात कर रहा है?
तो अगर हम यहाँ पे बात करें जोए क्लार्क तो खड़े रहे, लेकिन जैकब बेथाल आए और होकर चले गए। जो स्कोप कप्तान जो कहते कहते मैं चौथे नंबर पे पांचवें नंबर पे बल्लेबाजी थोड़ी ना करूंगा, मैं कप्तान हूं, पहले आऊंगा पहले बल्लेबाजी करूंगा, और वही हुआ, पहले आए पहले चले गए, मतलब जीरो पे आउट होकर चले गए। बेन डकेट से काफी उम्मीद थी यार पिछले सीजन की तरह एक मैच तो खेल लो, कहता ठीक है आज खेलते, लेकिन नहीं चले, पिछले मैच में आए जीरो पे आउट होकर चले गए। डेविड मिलर से उम्मीदें थी, डेविड मिलर ने शुरुआत भी अच्छी करी लेकिन ना चले, वो भी जल्दी पवेलियन लौट के चले गए। जो क्लार्क लास्ट में उम्मीद बने कि चलो ये बंदा टिका हुआ है कुछ कर जाएगा, लेकिन कितनी देर टिकता, ये भी ना टिका, ये भी चला गया।
तू तो गया बेटे।
तो लूस डुप्लोई जिनको काफी दिनों बाद मौका मिला, बोला था कि मुझे बेंच पे बिठा के रखा था, चलो मैं दिखाता हूं मेरे अंदर कितनी पावर है। इस बंदे ने जबरदस्त बल्लेबाजी करी
शाबाश।
और इनका साथ दिया पुछल्ले बल्लेबाजों ने। पुछल्ले बल्लेबाज मतलब जो गेंदबाज टाइप के होते हैं या ऑलराउंडर कह सकते हैं, जैसे ड्वेन प्रेटोरियस, डेविड पियान, इन लोगों ने साथ दिया, जिससे 128 तक किसी तरह रोते गाते पहुंचे। लेकिन जब गेंदबाजी की बारी आई तो गेंदबाजों बिल्कुल मतलब बेअसर से दिखे, मतलब टारगेट कम था लेकिन एक होता ना फाइट करना, लेकिन ये शायद फाइट ही ना कर पाए,
मैं तो थक गई भाई साहब।
सिर्फ एक विकेट निकाल पाए और नौ विकेट से मैच हार गए। यार नौ विकेट से मैच हारना तो बेइज्जती वाला मैच होता है ना, हाँ बेइज्जती ही वाला होता है, मतलब बेइज्जती से ये मैच हार गए, क्योंकि ना बल्लेबाज अच्छा कर पाए ना गेंदबाज अच्छा कर पाए। बल्लेबाजों को तो हमने धो डाला, गेंदबाजों की बात करें तो ड्वेन प्रिटोरियस की अच्छी गेंदबाजी नहीं रही, जॉर्ज स्किन भी बढ़िया गेंदबाजी नहीं कर पाए, डेविड पियान भी बढ़िया गेंदबाजी नहीं कर पाए, मैथ्यू किर्चली की बात करें ये भी बढ़िया गेंदबाजी नहीं कर पाए, जिससे सबसे ज्यादा उम्मीद थी जैक बॉल से, जैक बॉल अच्छी बॉल डाल ही नहीं पाए, ये भी फ्लॉप। मतलब इनकी बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों बिल्कुल फ्लॉप रही, इसलिए पिछला मैच ना बड़ी बेइज्जती के साथ हारे, मतलब इतनी बड़ी हार,
ये बातें बताई नहीं जाती।
मतलब बहुत ज़्यादा बेइज्जती करवा दी यार इन्होंने, मतलब इतनी बुरी हार कौन हारता है। तो अगर हम यहाँ पे दोनों टीमों का कंपेरिजन करें तो जो लंदन की टीम है ना वो काफ़ी ज़्यादा बेहतर नजर आ रही है, किससे?
मैं नहीं बताऊंगा।
अरे बताओ ना क्या? बताओ ना, थोड़ा सा बताओ थोड़ा।
वेल्स फायर से। दोस्तों लंदन के घर में ये मैच है तो होम कंडीशन का भी लंदन को एडवांटेज तो जाएगा, इसलिए मुझे लगता है जो आज का मैच है ना, इस मैच में लंदन स्पिरिट के जीतने के चांसेस थोड़ा सा ज़्यादा है, ये अभी लग रहा है। बाकी जो फाइनल प्रेडिक्शन होगी ना, मैच स्टार्ट होने के दो तीन घंटे पहले मेरे Telegram पे मिलेगी, तो मेरा Telegram ज्वाइन करो जिसकी लिंक मिलेगी डिस्क्रिप्शन में। मैच स्टार्ट होने के दो तीन घंटे पहले आपको इस मैच के ना फाइनल प्रेडिक्शन मिल जाएगी मेरे Telegram पर। अब हम यहाँ पे जानते हैं कौन से ऐसे बैट्समैन है जो सबसे ज़्यादा रन मारेंगे, कौन से ऐसे गेंदबाज है जो सबसे ज़्यादा विकेट निकालेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पर एडम रोसिंगटन की। अगर हम यहाँ पे एडम रोसिंगटन की बात करें तो मुझे लगता है आज के मैच में ना चलने वाले, फ्लॉप हो जाएंगे। क्योंकि अच्छा ऐसे कैसे फ्लॉप हो जाएंगे, तो भाई मेरी मत मानो, खुद आके देख लेना कैसे फ्लॉप होते हैं। बाकी अगर हम बात करें डेनियल बेल डर्मट की, तो मुझे लगता है ये चलने वाला, ये जबरदस्त बल्लेबाजी करने वाला, तीस चालीस की पारी खेलने वाले हैं डेनियल बेल डर्मट, तो इनको अपनी टीम में जरूर रखें। बाकी बेन मैकडर्मट की बात करें तो मुझे लगता है आज के मैच में फिर से बढ़िया बल्लेबाजी करने वाले, पचास साठ की पारी खेलने वाले बेन मैकडर्मट।
ओके।
तो बेन मैकडर्मट आपकी टीम में तो होने ही चाहिए, हो सके तो कप्तान एंड वाइस कप्तान भी कर दें। डेनियल लॉरेंस की बात करें मुझे लगता है लॉरेंस दस पंद्रह बीस बना लेंगे, दस पंद्रह अगर बनाते हैं तो आप इन्हें रख भी सकते हैं या फिर इग्नोर भी कर सकते हैं। कप्तान ओएन मॉर्गन की बात करें तो मुझे लगता है तीस पैंतीस रन तेजी से मारने वाले कौन, कप्तान ओएन मॉर्गन, तो इनको अपनी टीम में जरूर रखें। कायरन पोलार्ड की बात करें ये भी तेजी से तीस चालीस रन मारने वाले कौन, कायरन पोलार्ड, तो कायरन पोलार्ड को भी अपनी टीम में आपको रखना ही है, क्योंकि आप इन दोनों को रखेंगे तो तूफान आ ही सकता है। अगर गेंदबाजी की बात करें जॉर्डन थॉम्पसन, जॉर्डन थॉम्पसन आज के मैच में बढ़िया गेंदबाजी करने वाले, मतलब किफायती भी होंगे और एक आधा दो विकेट निकालेंगे। जब ऐसे गेंदबाजी करेंगे तो अपनी फैंटेस्टिक विकेट के लिए तो बढ़िया होंगे ना, कौन, जॉर्डन थॉम्पसन, तो इनको अपनी टीम में जरूर रखें। लियाम डॉसन की बात करें तो मुझे लगता है किफायती तो होंगे लेकिन विकेट ना मिलने वाला, जब किफायती होंगे विकेट ना मिलेगा तो आप थोड़ा सा ना इनको रख भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं, क्योंकि अगर किफायती है एक आधा विकेट मिल गया तो बढ़िया, नहीं मिला तो कुछ नहीं कर पाएंगे यार।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
नाथन इलीज की बात करें तो नाथन इलीज मुझे लगता है किफायती भी होंगे और विकेट भी निकालेंगे। कौन? नाथन इलीज एक आधा दो विकेट निकालेंगे और ज़्यादा रन भी नहीं खर्चेंगे, तो इनको भी अपनी टीम में जरूर रखें। बाकी अगर हम बात करें मैसन क्रेन की, मुझे लगता है मैसन क्रेन की ना आज कुटाई होने वाली, पिटाई होने वाली है और विकेट भी ना मिले किसको? मैसन क्रेन को, तो इनसे थोड़ा सा ना बच करें भैया, आप साइड में रहो क्योंकि आप रन देने वाले हो ज़्यादा, तो निगेटिव विगेटिव पॉइंट्स मेरे को नहीं चाहिए। क्रिस वुड की बात करें तो क्रिस वुड ना थोड़ा सा एवरेज रहने वाले, मतलब विकेट भी मिलेंगे और थोड़ा सा महंगे भी साबित हो सकते हैं। मतलब ये है कि रन तो देंगे लेकिन उसके साथ एक आधा दो विकेट निकालेंगे, तो क्रिस वुड को आप रख भी सकते हैं या फिर छोड़ भी सकते हैं। वहीं अगर हम बात करें दूसरी टीम की तरफ से जैकब बेथल, जैकब बेथल की बात करें मुझे लगता है दस पंद्रह बीस रन बनाएंगे, बहुत अच्छी पारी नहीं खेल पाएंगे, तो आप इनको रख भी सकते हैं या फिर इग्नोर भी कर सकते हैं। जोए क्लार्क की बात करें तो मुझे लगता है इनकी भी कहानी वही बीस पच्चीस रन मारेंगे, तो आप इन्हें रख भी सकते हैं या फिर इग्नोर भी कर सकते हैं। जोश कोप की बात करें तो मुझे लगता है जोश कोप बीस पच्चीस रन मारने वाले हैं और साथ में एक आधा दो विकेट भी लेने वाले। कौन? जोश कोप। तो भैया जोश कोप को अपनी टीम में रखना है क्योंकि ये कप्तान कप्तानी परफॉर्मेंस देने वाला है, तो अपनी टीम के लिए भी कप्तान बढ़िया रहेगा ना। कौन? जोश कोप। बेन डकेट की बात करें मुझे लगता है बेन डकेट आज के मैच में मतलब जो फॉर्म आउट ऑफ फॉर्म है ना वो फॉर्म आने वाली है, चालीस पैंतालीस रन की पारी बेन डकेट खेलने वाले, तो इनको अपनी टीम में जरूर रखें। किसको? बेन डकेट को। डेविड मिलर की बात करें मुझे लगता है ये भी तीस चालीस की ताबड़तोड़ पारी खेलने वाले, ये पचास भी मार सकते हैं डेविड मिलर, तो इनको भी अपनी टीम में जरूर रखे, हो सके तो कैप्टन एंड वाइस कैप्टन भी करते हैं। बाकी लुइस डुप्लोई की बात करें तो मुझे लगता है तीस चालीस रन की या बीस पच्चीस रन की पारी तो आने वाली है, तो इनको अपनी टीम में जरूर रखें। मतलब पॉइंट्स तो देंगे कहीं ना कहीं से, हो सकता है थोड़ा ज़्यादा कम, लेकिन मतलब पच्चीस तीस रन तो मारने वाले हैं। कौन? लूस डुप्लोई। मैथ्यू क्रिचली की बात करें मुझे लगता है मैथ्यू क्रिचली बल्लेबाजी से ज़्यादा कुछ ना कर पाएंगे और गेंदबाजी से बात करें तो यहाँ पे मुझे लगता है इनकी कुटाई होने वाली, पिटाई होने वाली, महंगे होने वाले हैं, तो इनको क्यों लेना, इनको साइड में ही रहने दो। अगर बात करें ड्वेन प्रेटोरियस की, मुझे लगता है ये गेंदबाजी तो काफ़ी ज़्यादा जबरदस्त करने वाले हैं, दो तीन विकेट निकालने वाले और किफ़ायती भी होंगे, हो सके बल्ले से मौका मिलेगा तो या दो छक्के भी लगा देते कोइन ड्वेन प्रेटोरियस, तो इनको भी अपनी टीम में जरूर रखें, हो सके तो कैप्टन या फिर वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं।
अच्छा।
डेविड पियान की बात करें मुझे लगता है डेविड पियान किफ़ायती होंगे, लेकिन विकेट हो सकता है एक आता मिले तो इनको अपनी टीम में रख सकते हैं, हो सकता है ना भी मिले लेकिन किफ़ायती रहने वाले कौन? डेविड पियान, तो आप इनको रख भी सकते हैं या फिर इग्नोर भी कर सकते हैं। जॉर्ज स्किनसो की बात करें तो मुझे लगता है ये ना फ्लॉप होने वाले, थोड़ा सा महंगे साबित होंगे, इनकी पिटाई होगी, कुटाई होगी, तो इनसे थोड़ा सा बच के रहें। जैक बॉल की बात करें तो मुझे लगता है जैक बॉल बढ़िया गेंदबाजी करने वाले, किफ़ायती भी रहने वाले हैं, एक दो विकेट निकालने वाले कौन? जैक बॉल, तो इनको आप अपनी टीम में जरूर रखें। तो हमने यहाँ पे लगभग सभी प्लेयर के बारे में एनालिसिस कर ली, जान लिया किसकी परफॉर्मेंस अच्छी आ सकती है, कौन फ्लॉप हो सकता है। तो उम्मीद है इस वीडियो से आपको फैंटेसी क्रिकेट के जो टीम है उसको बनाने में काफी ज्यादा आसानी हो। बाकी अगर आप मेरी टीम का इंतजार कर रहे हैं तो भाई साहब ये रही मेरी टीम। ये जो मैंने टीम बनाई है ना बहुत ज्यादा एनालिसिस करने के बाद बनाई। होता क्या, वो सारी एनालिसिस मैं वीडियो में भी कर सकता हूँ, लेकिन वीडियो लंबी हो जाएगी, आप बोर हो जाओगे, मैं थक जाऊंगा, इसलिए सारी एनालिसिस पहले कर ली। बस इंपॉर्टेंट क्या है आपके लिए परफेक्ट टीम बना के देना। बाकी अगर आपको इस मैच की दो तीन टीम चाहिए तो करना क्या है, डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहां पर Telegram की लिंक मिलेगी, मेरा Telegram ज्वाइन कर लेना है। मैच स्टार्ट होने के बीस पच्चीस मिनट पहले आपको इस मैच की दो तीन टीम मिल जाएगी। बस एक चीज का ध्यान रखें, फेक से सावधान, मेरे नाम पे ना बहुत ज्यादा नकली Telegram चैनल बना लिए गए, इसलिए इधर उधर। और कैसे Telegram ज्वाइन नहीं करना, जो लिंक मिलेगी डिस्क्रिप्शन में, बस वहीं से ज्वाइन करना। तो आज की वीडियो में इतना है। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर दो यार सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली वीडियो में अगले मैच की pitch report, match video and fantastic pick के साथ। तब तक के लिए गॉड ब्लेस you.